SURYAKUMAR YADAV बनेंगे आरसीबी के कप्तान, मुंबई इंडियंस को देंगे विदाई का फरमान। Sports Yaari में आपका स्वागत है, मैं हूं आपके साथ आयुष। और साल 2025 का जो मेगा ऑक्शन होने वाला है उससे पहले जो इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग है वो यही आ रही है कि SURYAKUMAR YADAV अब आपको मुंबई इंडियंस का दामन छोड़ आरसीबी का दामन थामते हुए नजर आएंगे। कप्तान SURYAKUMAR YADAV जो कि हाल ही में इंडिया की भी T20 फॉर्मेट की कप्तानी संभाल ली है उन्होंने, वो अब अपनी दावेदारी पेश करने के लिए किसी भी टीम में एज अ कैप्टन पूरी तरीके से युक्त हैं। अब सूर्या जिस भी टीम में चाहे वहां जाके बोल सकते हैं कि क्योंकि मैं इंडिया के T20 फॉर्मेट का कैप्टन हूं तो IPL में भी मुझे कप्तानी चाहिए और कोई मना भी नहीं करेगा। और इसी बीच सबसे बड़ी खबर जो है वो यही आ रही है कि SURYAKUMAR YADAV आपको दिख सकते हैं साल 2025 में कप्तानी करते हुए किस टीम की? जी, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की। अब रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की बात करें तो ये एक ऐसी फ्रेंचाइजी है जिसके हाथ में अभी तक कोई कप तो नहीं है, पर इनकी जो फैन बेस है, जो फैन फॉलोइंग है और इनका जो एक रेप्यूटेशन है मार्केट में वो वर्ल्ड वाइड लेवल पे फैला हुआ है। आपको पता है कि इस तरीके से हर साल आरसीबी चर्चा में बनी रहती है और बाकी जो टीम्स है, जैसे कि अगर हम दिल्ली कैपिटल्स की बात करें फिर पंजाब की बात करें, जिनके पास टाइटल्स नहीं है, वो इतनी ज़्यादा सुर्खियों नहीं, सुर्खियों में नहीं रहती है जितना आरसीबी रहती है। तो आरसीबी में कहीं ना कहीं SURYAKUMAR YADAV का जाना सही साबित होगा या गलत साबित होगा, इसके बारे में डिटेल्स में बात करेंगे। पर हमें सूत्रों के हवाले से जो खबर आई वो यही थी कि आपको साल 2025 में, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे भी देख पा रहे हैं, SURYAKUMAR YADAV आरसीबी में दिख सकते हैं एज अ कैप्टन, क्योंकि हमने आपको ये बात पहले भी बताया था कि आरसीबी को चाहिए अब एक ऐसा इंडियन कैप्टन जो यहाँ से लगभग 4-5 साल तक उसकी दामन को संभाले, कप्तानी का भार संभाले और साथ ही साथ रिजल्ट्स भी प्रोड्यूस करें। और अभी तक जितना भी कप्तानी SURYAKUMAR YADAV ने किया है कहीं से भी निराशाजनक नहीं है वो, अभी तक उन्होंने अपना बेस्ट ही दिया है। तो अब MI उन्हें रिटेन करेगी या नहीं, क्या आपको दिखेंगे या नहीं, इसके बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं। देखिए, पहला पॉइंट जो आता है वो ये है कि क्या SURYAKUMAR YADAV को आरसीबी में जाना चाहिए। तो अगर SURYAKUMAR YADAV आरसीबी में जाते हैं तो इसमें दोनों का फायदा है। पहले सूर्या की बात करते हैं कि उनका कैसे फायदा है। आरसीबी एक ऐसी टीम है जो वेल रेप्यूटेड है और उनके पास अभी तक कोई ट्रॉफी नहीं है। तो अगर SURYAKUMAR YADAV का पदार्पण से वहां पे वो अपनी पहली टाइटल जीतने में कामयाब होते हैं तो इससे ना केवल SURYAKUMAR YADAV की ख्याति में, अ, आप वृद्धि देखेंगे, बल्कि इसी के साथ आपको आरसीबी जिनका फैन बेस अभी ही इतना है वो और ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखेगा। और एक बात बताइए, कौन सी ऐसी टीम होगी जो नहीं चाहती होगी कि इंडिया में जो T20 फॉर्मेट का कैप्टन है वो अब आपकी टीम का कैप्टन बने? बिल्कुल आरसीबी भी चाहेगी। और जहां तक ये सुनने को मिल रहा है कि ये ट्रेड के थ्रू होगा MI से, आरसीबी कितना भी पैसा ऑफर करने के लिए तैयार है, मतलब मुंह मांगी रकम देने को तैयार है। और आपको पता भी है कि आरसीबी और MI का ये जो ट्रेड विंडो है ये आज का नहीं है, ये पुराना है। जब जीटी से कप्तान HARDIK PANDYA को आना था मुंबई इंडियंस में, उस टाइम भी ये 3 विंडो ट्रेड हुआ था।
जहां कैमरन ग्रीन को इन्होंने आरसीबी में पहले ही भेज दिया है। अब कैमरा कैमरन ग्रीन, रजत पाटीदार और ख़ासकर VIRAT KOHLI, जिनके साथ ऑन फील्ड SURYAKUMAR YADAV की बॉन्डिंग इतनी अच्छी है, आप सोचिए वर्ल्ड का नंबर वन T20 बैटर और जो वर्ल्ड का नंबर वन बैटर है वो जब एक साथ चिन्ना स्वामी ग्राउंड में रन बनाते हुए दिखेंगे तो फिर क्या ही तबाही का मंजर होगा। इसी के साथ अगर बात करें आरसीबी की तो T20 फॉर्मेट का जो कप्तान है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, वो अगर टीम में आता है तो उन्हें टीआरपी ज़्यादा मिलेगी, एडवर्टीजमेंट्स में फ़ायदा होगा। और ना केवल यही, SURYAKUMAR YADAV में वो कैपेसिटी है, वो कैपेबिलिटीज़ हैं कि वो अपने हिसाब से एक टीम बनाए और उस टीम को अपने हिसाब से चला के फर्स्ट टाइटल की तरफ लीड कर ले। और वैसे भी अगर आरसीबी की बात करें तो उन्हें कुछ अच्छे बॉलर्स को छोड़ के अपनी बैटिंग ऑर्डर में कोई सुधार की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनका बैटिंग ऑर्डर ऑलरेडी स्टेबल है, स्टैब्लिश्ड है और इस साल उसने अपना दमखम भी दिखाया हुआ है। तो क्या SURYAKUMAR YADAV एज अ कप्तान आरसीबी को जितवा पाएंगे या नहीं, उन्हें MI रिलीज करेगी या नहीं, MI क्या रिटेन करना चाहिए और क्या MI भी ये बोलेगी कि भैया आप हमारे कप्तान बन जाओ, क्योंकि इस वक्त जैसी रिपोर्ट्स आ रही हैं ये तो साफ-साफ समझ आ रहा है कि ROHIT SHARMA नहीं छोड़ने वाले हैं मुंबई इंडियंस, लेगेसी जुड़ी हुई है भाई। और कहीं ना कहीं ये भी बोला जा रहा है कि आरसीबी अगर इन्हें कप्तान बनाती है तो इसका एक ही वजह होगा, वो ये होगा कि मुंबई इंडियंस नहीं छोड़ना चाह रही है, HARDIK PANDYA को कप्तानी से हटाना नहीं चाह रही है। तो ऐसे में जो बातें लगातार चल रही थी कि शायद आपको सूर्या, बुमराह, रोहित ये तीनों एक साथ दिख जाएं MI में और हार्दिक को वहां से बाहर निकलना पड़े, वो आएंगे आपके आरसीबी में, तो अब इस पे कहीं ना कहीं एक फुल स्टॉप लग सकता है, जहां ये रिपोर्ट्स अब बहुत ज़्यादा तेज़ी से वायरल हो रही हैं और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा मार्केट में अपनी पकड़ भी बना रही है इस बात पे कि SURYAKUMAR YADAV आरसीबी के कप्तान बनेंगे। तो क्या लगता है आपको, अगर SURYAKUMAR YADAV बनते हैं आरसीबी के कप्तान तो क्या वो कप्तानी का जो दारोमदार है उसके साथ पहली टाइटल जितवा पाएंगे आरसीबी को या नहीं? ये कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद पड़ी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वन मिलियन के हम बहुत करीब हैं, तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कीजिए और तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।